नमस्कार साथियों, मैं राकेश प्रजापत आप सभी के लिए एक न्यू स्टाफ नर्स वैकेंसी लेके आ गया हूं। और इस स्टाफ नर्स वैकेंसी की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो वैकेंसी की पूरी डिटेल जाने के लिए वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहना है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, सभी नर्सिंग के फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास मेरा बेल आइकन दबाएं और फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर कर ले। तो गाइस, वैकेंसी को निकाला है government of medical college Aurangabad ने। इस समय मैंने government of medical college Aurangabad की जो ऑफिशियल साइट है वो ओपन कर रखी है। इस टाइप का होम पेज आपको यहाँ पे दिखाई देना है। यहाँ पे आपको न्यूज़ है वो रनिंग दिखाई दे जाएगी, जिसमें यहाँ पे आपके सामने एडवर्टाइजमेंट है वो रनिंग में काफ़ी सारे दिखाई दे रहे हैं। तो इसमें डॉक्टर्स स्टाफ नर्स का जो एडवर्टाइजमेंट है वो नंबर तीन का है। अपने इस पर क्लिक कर लेते हैं। नंबर तीन का जो एडवर्टाइजमेंट है उस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने ये वैकेंसी ओपन होकर आ जाएगी। पूरी डिटेल आपके सामने इसमें आ जाएगी कि कितनी पोस्ट है, कैसे अप्लाई करना है। तो ये आ गया है शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय एवं रुग्णालय औरंगाबाद। तो आपकी जॉब लोकेशन औरंगाबाद महाराष्ट्र में होने वाली है। यहाँ पे ईमेल आईडी और औरंगाबाद मेडिकल कॉलेज की साइट भी दी गई है। उस साइट पे ही आपको ये सारा नोटिफिकेशन मिलने वाला है। सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक बनाया है जो कि कोविड हॉस्पिटल बिल्डिंग के लिए डेडिकेटेड यहाँ पे होने वाला है। इसी के लिए वैकेंसी है। प्राइमरी तौर पर कॉन्ट्रैक्ट होने वाली ये वैकेंसी है। पोस्ट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे फिजिशियन, ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर, इसके अलावा चेस्ट फिजिशियन, बहुत सारी पोस्ट है और काफ़ी बाल रोग विशेषज्ञ, शल्य चिकित्सक, इसके अलावा नेफ्रोलॉजी की भी पोस्ट है और यहाँ पे बहुत सारी पोस्ट है जिनमें पैरामेडिकल की भी होने वाली है। नंबर दस पे यहाँ पे स्टाफ नर्स की पोस्ट दी गई है जो कि एक सौ पचास पोस्ट है। जीएनएम और बीएससी नर्सिंग के अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है। पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलने वाली है। उसके बाद में नंबर ग्यारह पे सिस्टर इंचार्ज की पोस्ट है, पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलने वाली है। दस पोस्ट यहाँ पे रखी गई है जिसमें जीएनएम और बीएससी नर्सिंग किए हुए कर सकते हैं, लेकिन सिस्टर इंचार्ज की जो पोस्ट है उसमें यहाँ पे कुछ एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। लगभग पंद्रह साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। स्टाफ नर्स के रूप में अगर आपका है तो सिस्टर इंचार्ज की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज ये होगी है वैकेंसी। पेमेंट क्या मिलेगा ये बता दे दिया है। इसके बाद में आपको यहाँ पे फॉर्म है वो भर देना है, ऑनलाइन फॉर्म है वो फिलअप करना है। ये साइट है, इस साइट पे आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है। नीचे फॉर्म आपको दिया गया है, इस फॉर्म को फुल्ली फिलअप कर देना है और ये जो ईमेल आईडी दी गई है इस पर सेंड कर देना है। यहाँ पे इंग्लिश में भी दे दिया गया है, ये आपके सामने साफ साफ लिख दिया है। स्टाफ नर्स की टोटल एक सौ पचास है, डाटा एंट्री ऑपरेटर की यहाँ पे दस पोस्ट रखी गई है। अब अप्लाई कब तक करना है वो भी बता देता हूँ। ये फॉर्म का फॉर्मेट आपके सामने गाइस दिया गया है। तो अप्लाई के बारे में यहाँ पे बता देता हूँ गाइस, ये नोटिफिकेशन है, इसको आप जैसे ही थोड़ा सा पढ़ोगे तो आपके सामने ये सारी चीज़ें ओपन होकर आ जाएगी।
गाइज इसमें ऑनलाइन फॉर्म है वो अप्लाई करना है और अप्लाई कब तक करना है उसके बारे में आपको बता देता हूँ कि आपकी जो अप्लाई करने की जो डेट है वो यहाँ पे 13 मई 2020 रहने वाली है। उसके बाद में फॉर्म है वो एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। सिलेक्शन किस तरह से होगा उसके बारे में अभी खास कुछ भी लिखा नहीं गया है। जैसे ही आपके बारे में यहाँ पे जैसे आप फॉर्म भेजोगे आपके पास मेल के द्वारा पूरी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी कि आपको क्या करना है, आगे किस तरह से सिलेक्शन होगा और किन किन चीज़ों का आपको ध्यान में रखना है। तो I hope guys पूरी चीज़ें आप समझ गए होंगे। यहाँ पे कहीं पे भी नहीं लिखा गया है कि महाराष्ट्र नर्सिंग काउंसिल का रजिस्टर आपको चाहिए। यहाँ पे लिखा गया है कि जीएनएम और बीएससी नर्सिंग के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसका मतलब है कि ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं।